गुड इवनिंग एवरीबॉडी, कैसे हैं आप सभी? Exam में आप सभी का स्वागत है। मैं अवनीश। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। और आज आपके पास निंजा क्लास की पहली क्लास है, जो हम निंजा सीरीज हमने चलाई है उसकी हम पहली क्लास करेंगे। And the topic is building material. ठीक है, Building material का अच्छा खासा वेटेज है आपके Exam के लिए, तो उसमें हम आज के आपके दो टॉपिक कवर करेंगे। कौन कौन से? पहला मैं आपके पास रॉक, रॉक कंप्लीट करूंगा और दूसरा मैं करूंगा आपके पास ब्रिक्स। इन दो टॉपिक्स को मैं कवर करूंगा। इन दोनों से आपको ये आइडिया हो जाएगा क्वेश्चंस के थ्रू कि कौन कौन से जो टॉपिक्स हैं वो आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं और Exam में आ सकते हैं। वो दोनों चीजें यहां से कवर हो जाएंगी। ठीक है, दोनों तो रॉक और ब्रिक्स को हम जब मैं आपको थ्योरी पढ़ाऊंगा बैच के अंदर, उससे पहले आपको ये पता रहेगा कि इस इस टॉपिक से कौन कौन से क्वेश्चंस आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। ठीक है, चलिए यहां पे हम बात करेंगे। ये आपके पास क्या है, जो टेस्ट है मेंस की, वो बच्चे जो दे रहे हैं उनके लिए ऐसे ऐसे देना है टेस्ट उनको। पहला यू आपके पास गूगल पे everexam को सर्च करना है, वहां पे क्लिक करना है लाइव क्लास पे, वहां पे कोर्स है, उस कोर्स पे क्लिक करना है और वहां जाके आपको टेस्ट सीरीज मिल जाएगी। ठीक है, दूसरा मेंस का आपके पास क्या है, मेरे पास ऑफलाइन टेस्ट सीरीज भी है, वो आप जाके देख सकते हैं। ऑफलाइन टेस्ट सीरीज 2022 मेंस के लिए भी है, ये ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों है। तीसरा FOUNDATION BATCH आया है, ये आप देख सकते हैं। चौथा 2023 का Live plus Recorded बैच है, जो आपके पास इसमें मैक्सिमम जो क्लास है थ्योरी की वो आपकी रिकॉर्डेड है और जो प्रैक्टिस होगी क्वेश्चन की वो आपकी लाइव होगी। ठीक है, और ये ओएसएससी के डिफरेंट टाइप के जो बैचेस चल रहे हैं वो मैं आपको दिखा देता हूँ। चलिए फिर करते हैं स्टार्ट। निंजा सीरीज में हम आप, आपका स्वागत है। टीसीएस की बुक जल्दी आने वाली है, मैं काम कर रहा हूं उस पर, पर अभी आप क्वेश्चंस पे ध्यान दीजिए कि क्वेश्चंस क्या कहना चाह रहा है। ठीक है, देखिए ध्यान से। बोला है क्वेश्चन में आपसे, which of the following represent the crushing MPa for the good quality of stone that are used in the construction of building. जब आप किसी भी बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन करते हैं, मान लो कि आपने वहां पे स्टोन को यूज किया, तो जो स्टोन आप यूज कर रहे हैं उसकी जो क्रशिंग स्ट्रेंथ होती है वो कितनी होती है, ये आपसे पूछ रहा है। ध्यान रखेंगे, यदि मैं गुड बिल्डिंग स्टोन की बात करूं, किसकी, गुड बिल्डिंग स्टोन की बात करता हूं, तो यहां पे जो आपकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ होनी चाहिए वो आपकी 100 एमपीए या फिर 1000 किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर। वाटर एब्जॉर्प्शन आपका 10% ज्यादा नहीं होना चाहिए। वाटर एब्जॉर्प्शन आपका 5% से ज्यादा नहीं होना चाहिए, not greater than 5%, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, पहली बात तो ये ध्यान रखेंगे, इन पर हम काम करते हैं। दूसरा एक बात और ध्यान रखेंगे कि जब वाटर एब्जॉर्प्शन की हम बात करते हैं तो गुड बिल्डिंग स्टोन्स के अंदर कुछ प्रोसेस पे काम किया जाता है, जैसे हम क्वेरिंग करते हैं। क्या करते हैं? क्वेरिंग करते हैं। क्वेरिंग क्या होता है? आपके स्टोन को जो हम खोद के लाते हैं। अब क्या है कि तो है नहीं कि स्टोन रखा हुआ है ताजमहल के अंदर, वहां से निकाल रहे हैं, नहीं, पहले उसको क्वायर करेंगे, उसकी हम खुदाई करते हैं, वहां से हम कैलकुलेट करते हैं, उसको हम क्वायरिंग का नाम देते हैं। फिर हम इसकी ड्रेसिंग करते हैं, सोना बाबू को नहलाते हैं अब हम, ठीक है, ड्रेसिंग करेंगे। मतलब क्या है, इसकी जो सरफेस है, जिस सरफेस के अंदर यहां पे आपके पास अंड्यूलेशंस होंगे उनको फ्लैट बनाया जाएगा और शेप को राउंडेड बनाया जाएगा, यहां पे ड्रेसिंग की जाती है। को बच्चे ये बोलते हैं कि सर सीजनिंग के अंदर क्या हम अपने स्टोन के अंदर सीजनिंग भी करते हैं क्या? तो वो सब बच्चे बोलते हैं सर सीजनिंग नहीं करते हैं, लेकिन ध्यान रखेंगे आपके स्टोन के अंदर सीजनिंग भी की जाती है। सीजनिंग का मतलब क्या होता है, जब आप क्वेरिंग करते हैं तो आपका जो स्टोन निकला वो बेसिकली खुदाई करके निकला ना, और वहां पे मॉइस्चर कंटेंट तो रहेगा सॉइल के अंदर, तो वो मॉइस्चर कंटेंट को चेक करने के लिए हम सीजनिंग करते हैं, ठीक है, कि जो आपका मॉइस्चर कंटेंट जब खुदाई के टाइम पे होगा, क्या कितना मॉइस्चर कंटेंट है आपके स्टोन के अंदर, that process is called the seasoning. ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखना है, एग्जाम में क्वेश्चन यहां पे ऐसे आ सकते हैं। तो गुड क्वालिटी के स्टोन के लिए यदि मैं पूछूं कि कितना होना चाहिए पास, must be greater than 100 MPa and D is answer for this question. Next करिए, क्वेश्चन नंबर 2 करेंगे। क्वेश्चन नंबर 2, क्वेश्चन नंबर 2 में आपसे बोला गया था light weight aggregate are obtained from. आप डिफरेंट टाइप के रॉक के बारे में बात करते हैं, रॉक के तीन टाइप हैं, कौन कौन से टाइप हैं? आपके रॉक को हम तीन टाइप से डिस्क्राइब करते हैं। सबसे पहले हम इसको इग्नियस रॉक बोलते हैं, इग्नियस, फिर हम इसको बोल देते हैं सेडिमेंट्री, और तीसरा हम इसको बोल देते हैं मेटामॉर्फिक रॉक। मेटामॉर्फिक रॉक ये क्या आपके पास, ये आपका जियोलॉजिकल क्लासिफिकेशन हम बोलते हैं रॉक का। It is not chemical classification, it is a geological classification. Geological classification को हम इसके बारे में बात करते हैं, मेटामॉर्फिक रॉक के नाम से जानते हैं। यदि मैं इग्नियस रॉक की बात करूं तो इग्नियस रॉक भी आपके दो टाइप के होते हैं, कौन कौन से होते हैं? इंट्रूसिव इग्नियस रॉक, इंट्रूसिव, जैसे आपका एग्जांपल हो गया ग्रेनाइट, ग्रेनाइट, और एक होते हैं मेरे पास क्या, एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक, एक्सट्रूसिव, जैसे मेरे पास क्या हो गया, बसाल्ट हो गया, बसाल्ट हो गया। सेडिमेंट्री रॉक की मैं बात करूंगा तो सेडिमेंट्री रॉक आपके सेडिमेंट से बने होते हैं, जैसे आपका लाइमस्टोन हो गया, लाइमस्टोन हो गया। और मेटामॉर्फिक रॉक क्या होते हैं, जिन पे आपके पास हीट और टेम्परेचर का एक्शन होता है या फिर प्रेशर का रेजिस्टेंस होता है। मान लो क्या है कि जब आपके पास वोल्केनो का इरप्शन हुआ तो लावा बाहर निकला, पहले इग्नियस रॉक हुई, फिर सेडिमेंट में कन्वर्ट हुआ और लास्ट में वो आपके पास क्या हुआ, मेटामॉर्फिक रॉक में कन्वर्ट हो गया। ठीक है, तो ध्यान रखना इस बात को, यदि मैं मेटामॉर्फिक रॉक के बारे में बात करूंगा तो यहां पे प्रेशर का और हीट का इफेक्ट तो रहने ही वाला है, और जब आपके प्रेशर और हीट का इफेक्ट होगा तो ये मेटामॉर्फिज्म में कन्वर्ट हो जाता है। जैसे नाम सुना होगा आपने, स्लेट का इसका एग्जाम्पल होता है, ठीक है, मार्बल हो गया, या फिर आपका जिनेसिस हो गया, ये सब क्या होते हैं, या फिर क्वाजाइट हो गया, क्वार्ट्जाइट, ये सब क्या होते हैं, ये सब आपके मेटामॉर्फिक रॉक के एग्जाम्पल होते हैं। तो कोई आपसे पूछे कि यदि आपको जियोलॉजिकल क्लासिफिकेशन करना है तो आपको इन टाइप पे काम करना पड़ेगा। तो the light weight of the aggregate obtained, यदि आप सेडिमेंट्री रॉक, मेटामॉर्फिक रॉक या इग्नियस रॉक को लेके जाएँगे तो यहां की जो स्ट्रेंथ होती है, क्रशिंग स्ट्रेंथ, वही आपकी 100 एमपीए होती है। तो क्या ये एक हैवी वेट है? ये आपके पास हैवी वेट रहने वाला है। लेकिन जो वोल्केनिक सोर्स होते हैं इसमें आपके पास क्या हो गया, जैसे आपके पास प्यूमाइज हो गया, या फिर आपके पास वॉल्केन, वॉल्केनिक ऐश हो गई, क्या हो गई, वॉल्केनिक ऐश हो गई। ये सब आपके पास लाइट वेट होते हैं, इनको हम लाइट वेट एग्रीगेट के नाम से जानते हैं। तो आंसर क्या हुआ इसका? आंसर हो जाएगा यहां पे डी, एंड डी इसका answer for this question. Next करिए, क्वेश्चन नंबर थर्ड करेंगे। सारी जानकारी मैं इस क्लास के अंदर देना चाहता हूं आपको कि जिससे कि आप जब थ्योरी पढ़ेंगे तो आपको खूब मजा आएगा। ठीक है, आपकी बुक कब आएगी? जल्दी आएगी बुक, ठीक है, जल्दी लाऊंगा मैं बुक, पर अभी सिर्फ क्वेश्चंस पे ध्यान दीजिए। The process of production of natural stones is known as, जब आप अपने नेचुरल स्टोन का प्रोडक्शन करते हैं तो उसे हम क्या बोलते हैं? ड्रेसिंग, क्वेरिंग, क्रशिंग और सीजनिंग। जल्दी बोलिए, सबको जवाब देना है। तो जब भी आपके पास नेचुरल स्टोन्स का प्रोडक्शन होता है तो सबसे पहले प्रोडक्शन का जो हम बात करते हैं वो क्वेरिंग से करते हैं कि पहले स्टोन को खुदाई करके लाओ, तो पहला क्वेरिंग किया जाएगा। तो बी इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। और जो और पार्ट है वो सब मैं आपको डिस्क्राइब कर करा चुका हूं। ड्रेसिंग क्या होती है, क्रशिंग क्या होती है, सीजनिंग क्या होती है, ये सब आपको पता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं question number four. With the following statement is correct about the rock and minerals. इनमें से कौन सा स्टेटमेंट आपके रॉक और मिनरल्स के लिए सही है? बोलिए ध्यान से। Shale and mica are metamorphic rock, quartz is a igneous rock, quartz is a metamorphic rock, quartz and mica are only minerals. अब देखो क्या होता है, आपके पास जितने भी रॉक्स पाए जाते हैं उनके अंदर डिफरेंट टाइप के मिनरल्स पाए जाते हैं। मिनरल्स क्या होता है? It is a liquid precipitation या इक्वल या liquid part of the stones, जो आपके पास क्या रहेगा, आपके रॉक को स्ट्रेंथ या फिर डिफरेंट टाइप के जो पार्टिकल्स रहेंगे उनको एग्रीगेशंस का काम करता है। वो क्या होते हैं? वो सब आपके मिनरल्स होते हैं। यदि मैं बात करूं आपके पास शेल जो है मेरे पास, शेल, शेल एक मेटामॉर्फिक रॉक नहीं है। Shale is convert into slate, और ये मेरे पास क्या है, ये आपका मेटामॉर्फिक है, और ये क्या है मेरे पास, ये आपकी सेडिमेंट्री रॉक है। It is sedimentary rock, sedimentary rock मेरे पास ये है। जबकि जो मिका है वो क्या है मेरे पास, एक मिनरल्स है। दूसरा हम बात करते हैं quartz is a igneous rock, गलत बात, quartz is not igneous rock, ठीक है, quartz is a mineral. Mica हो गया या क्वार्ट्ज हो गया, दोनों ही आपके पास क्या होते हैं, मिनरल होते हैं।
ठीक है, तो क्या होगा मेरे पास यहां पे, जब हम यहां पे मिनरल्स की बात करते हैं तो मिनरल्स मेरे पास दो टाइप के पाए जाएंगे। कौन कौन से? या तो मिका होगा या क्वार्ट्ज होगा या और भी होते हैं, ये नहीं कि सिर्फ दो ही होते हैं। कौन कौन से होते हैं? अपने आप सोचो। फेल्सपर होते हैं। क्या होते हैं? फेल्सपर, फेल्सपर, ये सब क्या होते हैं? ये सब आपके मिनरल्स होंगे। तो यहां पे जो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर रहेगा वो क्वार्ट्ज एंड मिका रहेगा, आर ओनली मिनरल्स। डी इसका answer for this question. Next करिए, with the following possess more ability to resistance the fire. इनमें से कौन सा रॉक ऐसा है जो आपके पास क्या होता है, रेजिस्टेंस देता है आपके पास क्या, मिनरल्स को, फायर रेजिस्टेंस से। चलो सही है, मजा मत दो सबको, सब देख लेंगे। With the following possess the more ability to resistance the fire. Fire resistance के लिए इनमें से कौन सा मेरे पास यहां पे आंसर रहेगा बताइए। तो ध्यान रखें इस बात को, यदि मैं बात करूं क्वार्ट्ज की, quartz is a mineral, red marble जो आपके पास ऑर्नामेंटल वर्क के लिए यूज होता है, ऑर्नामेंटल वर्क के लिए यूज होगा, ठीक है। और देखो मार्बल है ना, सबसे पहले आग को पकड़ता है, तो ये आपका रेजिस्ट नहीं कर पाएगा आग को, ठीक है। तो it is not fire resistant, आग को पकड़ लेता है। दूसरा shale, shale is convert into slate, slate में कन्वर्ट होगा, और जो ये स्लेट है क्या यही आपके री, आ, मैं बोलता हूं कि सरफेस रूफिंग करने के लिए काम आएगी, या फिर इससे आपके इलेक्ट्रिसिटी के बोर्ड बनाए जाते हैं, इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड इससे बनाए जाते हैं, इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड इससे बनाए जाएंगे। और सेकंड नंबर क्या होगा, इसको हम कहां पे यूज करेंगे, रूफिंग के लिए यूज करेंगे। लेकिन ये क्या होता है, ये भी आपके पास फायर रेजिस्टेंस अच्छे नहीं होते हैं। ओनली कॉम्पैक्टिंग सैंडस्टोन, क्या होगा, only compacting sandstone is used for the fire resistance, and A is answer for this question. Next करिए क्वेश्चन नंबर 6। नमस्कार जी, नमस्कार सभी का नमस्कार है। आज से क्लास स्टार्ट कर रहे हैं और इसको अंत तक रखेंगे, अंत तक लड़ेंगे, आज से ही लड़ना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। चलिए, the crushing strength of good building stones construction for building must not be less than, किसे कम नहीं होना चाहिए? दोबारा वही रिपीटेशन क्वेश्चन है। आंसर क्या हो जाएगा इसका? 100 एमपीए। सी इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। चलते हैं नेक्स्ट पे, ये करिए, बोलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? With the following metamorphic rock has a more weathering resistance characteristic. इनमें से किसके अंदर वेदरिंग रेजिस्टेंस कैरेक्टरिस्टिक सबसे ज्यादा होती है, ये आपसे पूछा जा रहा है। जैसे लाइमस्टोन, क्वार्ट्जाइट, फाइलाइट एंड स्लेट। पता है आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का? ध्यान रखेंगे, यदि मैं क्वार्ट्जाइट की बात करूं तो ये वेदर के रेजिस्टेंस को झेल सकता है। देखो दो चीजें हैं, एक होता है फायर रेजिस्टेंट, फायर रेजिस्टेंट के लिए फायर रेजिस्टेंट रेजिस्टेंस करने के लिए कौन सा है? कॉम्पैक्टेड सैंडस्टोन होगा, कॉम्पैक्टेड सैंडस्टोन होगा, पहली बात तो ये ध्यान रखेंगे। और दूसरा, यदि आपके पास वेदरिंग रेजिस्टेंस है, मतलब weathering actions, pressure, heat, temperature, इन सबको झेल रहा है, तो उस केस में क्या होता है? उस केस में क्वार्ट्जाइट सबसे बेस्ट होता है, क्वार्ट्जाइट सबसे बेस्ट पाया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, कोई दिक्कत है इसमें किसी को? जल्दी बोलो, है कोई दिक्कत भाई किसी को? जल्दी बताइए। अब मुझे बताइए कि जो फॉइलेटेड है मेरे पास, जो ये फॉइलेटेड है, या हम ऐसा बोलें कि जो मेरे पास ये फाइलाइट है, ये किस टाइप का रॉक है, ये भी आपके Exam में क्वेश्चन आ सकता है। तो ध्यान रखना इस बात को, यदि मैं फाइलाइट की बात करूं, ये क्या होता है मेरे पास? ये foliated, this is foliated metamorphic rock होते हैं। क्या होते हैं? मेटामॉर्फिक रॉक होते हैं। कौन से? फाइलाइट। ये भी आपको ध्यान रखना है। ठीक है बेटा, कहीं से भी कर लो पर स्टार्ट कर दो, ठीक है। और स्लेट आपको पता ही है कहां पे यूज करते हैं, स्लेट तो हम इतनी बार कर चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 8 करेंगे। क्वेश्चन आप अब फोलेट का मतलब समझते हो, फोलेशन क्या होता है? फोलेशन मतलब ये होता है कि आपके रॉक के ऊपर ऐसे ऐसे फोलेशंस हैं, ऐसे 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 ऐसे, इसको हम बोलते थे क्या? फोलेटेड। ये आपको ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट करिए। What is the Mohr hardness number of a topaz? एक बात ध्यान रखेंगे, हार्डनेस ऑफ रॉक को कैलकुलेट करने के लिए we are doing the some test to calculate the hardness. Scratching करते हैं, ठीक है, नेल फिंगर से स्क्रैच करके देखते हैं कि आपके, आ, रॉक के अंदर कितनी हार्डनेस है नहीं है। तो क्या करते हैं उसके लिए हम एक स्केल को यूज करते हैं, इसको हम बोलते हैं मोहो मोहो के धागे, that is मोहो हार्डनेस। ये क्या होता है आपके पास मोहो हार्डनेस होती है जो हम चेक करते हैं, ठीक है। पहली बात तो आपको ये ध्यान रखना है। तो यहां पे जो क्या होगा, यदि मैं आपके पास टोपाज के बारे में बात करूं तो टोपाज के केस में कितना होता है? 8 होता है, ठीक है। टॉक के केस में कितना होता है? 1 होता है। In the case of granite, granite के केस में कितना होता है? जल्दी बताओ, ग्रेनाइट के केस में कितना होता है? जिप्सम के केस में 2 होता है। आ, ग्रे, ग्रे बताओ ग्रेनाइट का कितना होगा? ग्रेनाइट का बता दो कितना होगा बेटा, बुक जब आ जाएगी तो बता दूंगा मैं आपको, अभी क्वेश्चन कर लो पहले। कितना होगा ग्रेनाइट का? जिप्सम का, जिप्सम का 2 होगा, कैल्साइट का, कैल्साइट का 3 होगा। ग्रेनाइट का कितना होता है बोलिए? पता नहीं, पता नहीं जी कौन बेटा, इसकी वैल्यू है ना हमेशा 10 से बड़ी होती है। ग्रेनाइट की जो हार्डनेस है वो हमेशा 10 से बड़ी होती है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये भी आपके Exam में पूछा हुआ क्वेश्चन है जो मैंने आपको करवा दिया है यहां पे, गॉट इट। तो डी इसका answer for this question. Next करिए, क्वेश्चन नंबर 9 करेंगे। With the following is a chemical classification of rocks. इनमें से कौन सा आपके पास क्या रहेगा?
केमिकल क्लासिफिकेशन रहेगा रॉक का। मैंने आपको जियोलॉजिकल क्लासिफिकेशन बताया था कि जियोलॉजिकल क्लासिफिकेशन हम करते हैं, उसमें हम आपके रॉक को तीन पार्ट में बांटते हैं। ऐसे ही आपकी इस रॉक के अंदर कितने टाइप के केमिकल्स पाए जाते हैं उसके बेस पे भी हम आपके रॉक को तीन टाइप में डिस्क्राइब करते हैं। कौन कौन से होते हैं, कौन कौन से टाइप है इसमें? हम एक को बोलते हैं क्या, हम बोलते हैं कैलकेरियस रॉक होगा, कैलकेरियस रॉक होगा। एक को हम क्या बोलते हैं, सिलेसियस रॉक होगा, सिलेशियस रॉक होगा। और तीसरे को हम बोलते हैं आर्गेलेसियस रॉक होगा, आर्गेलेसियस रॉक होगा। ठीक है, ये तीन टाइप के रॉक होते हैं। इनके अंदर जो चीफ कांस्टेंट पाया जाता है उसकी वजह से हम इसको बोल देते हैं कि इसके जो वैल्यू है वो क्या होगी। जैसे कैलकेरियस रॉक के अंदर कैल्शियम या लाइम सबसे ज्यादा पाया जाता है, सिलिसियस रॉक के अंदर सिलिका ज्यादा पाया जाता है, और आर्गिलेसियस के अंदर क्ले ज्यादा पाई जाती है, क्ले। इस बेसिस पे हम क्या करते हैं, आपके रॉक के टाइप को क्लासिफाई कर देते हैं। जैसे फॉइलेटेड या फिर नॉन फॉइलेटेड हो गया, ये आपके टेक्सचर पे डिपेंड करता है, अनस्ट्रेटिफाइड टेक्सचर पे डिपेंड करता है। जो सिलेसियस रॉक है यही क्या होंगे, यही आपके केमिकल क्लासिफिकेशन होंगे। एंड डी इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। जितनी भी आपकी मेटामॉर्फिक रॉक होती हैं, क्या होती है, मेटामॉर्फिक रॉक होती है, वो सारी आपकी फॉइलेटेड होती है। मेटामॉर्फिक रॉक आपके पास क्या होती है, फॉइलेटेड होती है मेटामॉर्फिक रॉक। ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन करेंगे। क्वेश्चन नंबर टेन बोलिए आंसर क्या होगा इसका? With the following is an example of a sedimentary rock. ऐसे क्वेश्चन पूछते हैं, मतलब कुल मिला के आपको ये सब समय में आ चुका है सर, अब तो न्यू न्यू सारे बहुत सारे रॉक आ चुके हैं, बट बेटा आपको ये पढ़ने हैं, आपको समय में ये चुका आ चुका है कि जब भी आप रॉक का चैप्टर पढ़ेंगे सबसे पहले आपको टाइप्स ऑफ रॉक तो पता होने चाहिए कि कौन कौन से टाइप ऑफ रॉक को आप यूज कर रहे हैं, चाहे वो आपके पास मेटामॉर्फिक हो, सेडिमेंट्री हो, इग्नियस रॉक हो। तो आपको ये बात समझ में आ चुकी है। क्या आंसर इस क्वेश्चन का? देखो एग्जाम्पल ऑफ सेडिमेंट्री रॉक, जो आपके सेडिमेंट से बने, सेडिमेंट से बने वो क्या होते हैं, वो सब आपके सेडिमेंट्री रॉक होते हैं। जैसे ग्रेनाइट क्या है मेरे पास, ग्रेनाइट मेरे पास क्या है, ये एक मेटामॉर्फिक रॉक है, no it is igneous rock. ये क्या है मेरे पास, ये आपका एक इग्नियस रॉक है। मार्बल मेटामॉर्फिक रॉक है, मेटामॉर्फिक, ठीक है। सैंडस्टोन, सैंडस्टोन मेरे पास क्या है, लाइम, या इसको हम बोल देते हैं सेडिमेंट्री रॉक है, दैट इज सेडिमेंट्री। और जो क्वाजाइट है मेरे पास, मेरे पास क्या है, ये भी मेरा एक मेटामॉर्फिक रॉक है, मेटामॉर्फिक रॉक होगा। तो यहां पे हम डिफरेंट टाइप के रॉक के बारे में पढ़ सकते हैं। सारे याद हो गए आपके कौन कौन से होते हैं? तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? आंसर जाएगा यहां पे पूछा आपसे सेडिमेंट्री, तो सी इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट करिए क्वेश्चन नंबर इलेवन आपकी स्क्रीन पे आ गया है, जवाब देंगे।
अब देखो हमने डिफरेंट टाइप के रॉक पढ़े ना, अब उन रॉक्स को कहां पे यूज करेंगे, क्योंकि हम इंजीनियर हैं तो उन रॉक्स को कहीं ना कहीं तो यूज करेंगे, तो वो जो रॉक्स को हम यूज करेंगे वो कहां पे होगा। तो देखो क्या होगा यहां पे, यदि मैं बात करूं आपके ग्रेनाइट की, ग्रेनाइट को हम कहां पे यूज करते हैं? ग्रेनाइट्स को हम आपके पास पियर्स में यूज करते हैं, फ्लोरिंग में यूज करते हैं और शी वॉल पे भी यूज करते हैं। कहां पे? She wall पे भी हम इसको यूज करेंगे। जहां सी के समुद्र के किनारे जो हम वॉल बनाते हैं वो सब आपकी ग्रेनाइट की बनी होती है। ठीक है, तो क्या होगा, ए का तो टू होगा। बात करते हैं मार्बल्स। मार्बल्स कहां पे यूज किए जाते हैं? घरों में यूज करते हैं ना मार्बल्स के लिए। किसके लिए? ऑर्नामेंटल वर्क के लिए, जो घरों में यूज होता है वर्क उन सब के लिए यूज करते हैं। तो बी का मेरे पास वन होगा। लाइम स्टोन लाइम से मिलकर बना है, क्या यही कैल्शियम कार्बोनेट होगा? और जो कैल्शियम कार्बोनेट है क्या हम उसको यूज करते हैं to manufacturing of cement? Cement को बनाने के लिए ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट के अंदर क्या होता है, मैक्सिमम क्वांटिटी में लाइम ही पाया जाता है। तो किससे बनेगा? ये आपके लाइम स्टोन से बनेगा। तो सी का फोर हो जाएगा। बात करते हैं स्लेट। स्लेट आपके शेल का एक पार्ट होता है, वहां से बना, और ये क्या होता है, वेरी, आ, इसका जो वेट है वो काफी कम होता है और इसको हम यूज करते हैं फ्लोरिंग के केस में। ठीक है, इसमें यूज करेंगे, फ्लोरिंग में यूज करेंगे। तो यहां पे आंसर क्या हो जाएगा, ए का टू, बी का वन और सी का फोर और डी का थ्री। तो two one four three, two one four three and B इसका answer for this question. B आपका बहुमूल्य उत्तर है। नेक्स्ट करिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व करेंगे। Which the following rock is an igneous rock? इनमें से कौन सा रॉक आपका इग्नियस रॉक है, बताइए। इनमें से कौन सा रॉक आपके पास इग्नियस रॉक है, यह आपसे पूछा जा रहा है। शिवाजी राव बढ़िया, शिवाजी राव कुछ करेंगे, तेरी गली की फकीर से याद कर सकते हो आप। बढ़िया बढ़िया बढ़िया, कुछ करोगे लड़को तुम, बताइए क्या आंसर क्वेश्चन का। With the following rock is in igneous rock, इनमें से कौन सा रॉक आपका इग्नियस रॉक है, ये आपसे पूछा जा रहा है। आपको पता है इग्नियस रॉक क्या होता है, जब मेरे पास वोल्केनो का इरप्शन हुआ तो लावा बाहर निकला, जब लावा बाहर निकला तो फिर वो ठंडा हो गया। लोग पहले गर्म होते हैं फिर ठंडे हो जाते हैं, ठीक है। तो क्या हो गया, जो लावा है वो ठंडा हो गया तो फिर किसमें कन्वर्ट हुआ, इग्नियस रॉक में कन्वर्ट हुआ। Limestone, sed, sedimentary, marble, meta, gneiss, meta, बचा क्या, रियोलाइट। रियोलाइट के पास क्या है, एक इग्नियस रॉक है। जल्दी से बताओ कमेंट सेक्शन के अंदर कि जो रियोलाइट है ये मेरे पास इंट्रूसिव इग्नियस रॉक है या फिर एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक है। जल्दी से बताइए, जो मेरे पास ये रियोलाइट है ये इंट्रूसिव है या फिर एक्सट्रूसिव है, जल्दी से। दो तरह के होते हैं ना, इंट्रूसिव और आपके पास एक्सट्रूसिव। कौन सा रॉक है ये वाला, रियोलाइट।
जल्दी बोलो, इंट्रो है क्या ये? विजय बेटा ये इंट्रूसिव इग्नियस रॉक है, ये भी आप ध्यान रखेंगे, इट इज इंट्रूसिव। और कौन से होते हैं? गैब्रो कैसा होता है? गैब्रो, ये नाम सुना होगा आपने, गैब्रो ये कैसा होता है? क्या ये भी आपका इंट्रूसिव होता है? तो ये भी आपको नाम याद रखने हैं, कोई बात नहीं, आप गलती कर रहे हैं तो गलती करके ही सीखोगे। जो बच्चे एक्सट्रूसिव लिख रहे हैं, ये इंट्रूसिव इग्नियस रॉक होते हैं और गैब्रो भी इसी का पार्ट होता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन करेंगे। गबरू तो जवान होता है। चलिए बताइए आंसर क्या है इसका। What is the range of specific gravity of the granite rock aggregate? जितने भी आपके पास स्टोन रॉक पाए जाते हैं, यदि मैं गुड बिल्डिंग स्टोन की बात करूंगा तो आपके स्पेसिफिक ग्रेविटी की वैल्यू 2.9 से बढ़िया होनी चाहिए। 2.9 से बड़ी होगी तो हम बोलेंगे it is a best quality of gold building stones. तो जो मेरे पास क्या है, जो ग्रेनाइट है वो पियर्स के अंदर यूज किया जाता है, फ्लोइंग के अंदर यूज किया जाता है, तो उसकी जो मेरे पास स्पेसिफिक ग्रेविटी है वो एटलीस्ट 2.9 के आसपास तो होनी चाहिए। तो यहाँ पे जो 2.9 के आसपास मीट कर रहा है वो कौन सी वैल्यू मीट कर रही है? डी वाली मीट कर रही है, and D is correct answer for this question. Next question number 14 करेंगे। क्वेश्चन नंबर 14, क्वेश्चन नंबर 14, 14 जी 14, बताओ क्या आंसर होगा इस क्वेश्चन का, बताइए जल्दी, सबको जवाब देना है। सर इंट्रूसिव एक्सट्रूसिव क्या होता है, ये कौन पूछ रहा है मुझसे, किसने पूछा है? एक बार बता, पूछ देख लेता हूं किसने पूछा है मुझसे। अमित पूछ रहे हैं। अमित जी जरा देखो यहां पे, ये अमित का घर है, ठीक है, ये अमित का घर है। अब अमित, अब ठंड हो रही है तो अमित घर में बिस्तर के ऊपर लेटा हुआ है सब चद्दर उद्दर डाल के, ठीक है। अब जब घर के अंदर बैठा हुआ है और घर की दीवारों को चेक कर रहा है तो क्या है मेरे पास ये, it is a intrusive rock. और जब आप घर की छत के ऊपर खड़े होकर देख रहे हैं तो that is over extrusive rock. तो जब आपके पास क्या होता है, वोल्केनो का इरप्शन होता है, जब आपके वोल्केनो का इरप्शन होगा तो भाई लावा बाहर निकलेगा, कुछ लावा यहीं पे जम जाएगा, तो जो यहां पे जम गया, अर्थ सरफेस नीचे जम गया, वो सब क्या है, इंट्रूसिव है। और जो बाहर जम जाएगा उसे क्या बोलेंगे, वो सब आपका एक्सट्रूसिव रॉक हो जाएगा। क्या ये है अंतर दोनों में, ये बात आपको ध्यान रखनी है। ओके बताइए, which must show the height of the cylinder sample for the split tensile strength test of the stone. हम आपके स्टोन के अंदर डिफरेंट टाइप के टेस्ट करते हैं, जैसे हीट टेस्ट कर दिया हमने, या फिर हमने एसिड टेस्ट कर दिया, या फिर हमने हार्डनेस टेस्ट कर दिया। ऐसे ही हम आपकी टेंसाइल स्ट्रेंथ को निकालने के लिए split tensile strength test of stone को करते हैं, जहां पे हम आपके पास डायमीटर 50 एमएम रखते हैं और जो हाइट होती है सैंपल की ऐसा रखा जाएगा, यहां पे ऐसा, यहाँ पे आपकी प्लेट होगी, यहाँ पे भी आपकी प्लेट होगी और ये ऐसे रखा जाएगा। तो डायमीटर तो आपको पता ही है कितना है, डायमीटर आपके पास क्या रहेगा, 50 mm का डाया हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं, ठीक है। क्या होगा, 50 mm का डाया हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं और जो हाइट हम यहाँ पे यूज करेंगे वो कितनी होगी, what is the height of this, this is 100 mm height and A is correct answer for this question. Next करिए क्वेश्चन नंबर 15 करेंगे। The amount of calcium carbonate in limestone is determined by with the following test. आप अब देखो क्या है, आप स्टोन को लेके आए, उस स्टोन के अंदर डिफरेंट टाइप के केमिकल्स पाए जाएँगे। हमें ये चेक करना है कि आपके स्टोन के अंदर कैल्शियम कार्बोनेट इन लाइम के अंदर पाया गया या नहीं पाया गया, तो उसके लिए मैं कौन सा टेस्ट करूँगा, बोले जल्दी से, ठीक है। <clears throat> देखो मेरा जो तरीका है पढ़ाने का वो थोड़ा सा अलग है लोगों से। लोग सिर्फ बैच लॉन्च करते हैं सीधा, मैं आपको पहले एक बेस से करवा रहा हूं। ये मेरी वर्कशॉप चल रही है जो एक महीने चलेगी आपके यूट्यूब पे, उसके बाद ही आप मेरी क्लास के अंदर कैपेबल हो पाएँगे पढ़ने के लिए, ठीक है। मतलब मैं यहां पे आपका एक बेस कर रहा हूं कि हम ऐसा क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, उसके हिसाब से आपकी थ्योरी पढ़ाई जाएगी। तो ये थोड़ा उल्टा है, पहले लोग थ्योरी पढ़ते हैं फिर क्वेश्चन लगाते हैं, हम पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं फिर थ्योरी पढ़ते हैं, तो थोड़ा उल्टा है। तो this is your workshop class, workshop करने रोज आना है, एक घंटा रोज वर्कशॉप चलेगी और फिर आप देखना कि मजा आएगा फिर बाद में, ठीक है। आपको भी लगेगा कि हम कुछ पढ़े हैं। तो भैया ऐसे पढ़ो यार, और सब की तरह क्या पढ़ोगे, वही थ्योरी। आप 10 बार थ्योरी पढ़ लोगे ना वो भी आपको कम लगेगी, मैं बता रहा हूं तुम्हें। फिर लगेगा कि कुछ ऐसे हो गया। हाँ, सारे सारे जो मेरे सब्जेक्ट हैं वो यूट्यूब पे हम ऐसे ही खत्म करेंगे, ठीक है। बैच के साथ भी करेंगे और यहाँ पे अभी ऐसे ही करेंगे, मतलब रोजाना क्लास चलती रहेगी रोजाना एक। बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। With the amount of calcium carbonate कौन सा टेस्ट हम यूज करेंगे? यदि आपके पास आपके स्टोन के अंदर कैल्शियम कार्बोनेट लाइम के अंदर पाया गया तो यहां पे हीट टेस्ट किया जाता है। क्या किया जाता है? हीट टेस्ट हम करते हैं to calculate the CaCO3, calcium carbonate को चेक करने के लिए। अब बताइए मुझे यहां पे जल्दी बताओ कि जो बॉल टेस्ट है वो कहां पे करते हैं? जो बॉल टेस्ट हम यूज करते हैं वो कंक्रीट के अंदर करते हैं, ठीक है, ठीक है। कैली बेल टेस्ट आपने पढ़ा होगा, कैली बेल टेस्ट पढ़ा ही नहीं पढ़ा आपने? वो हम यूज करते हैं to check the workability of the concrete, आपकी कंक्रीट की वर्केबिलिटी को चेक करने के लिए, वर्केबिलिटी ऑफ कंक्रीट को चेक करने के लिए हम ये वाला टेस्ट करते हैं। अब बात करेंगे एसिड टेस्ट। एसिड टेस्ट कहां करते हैं बोलिए? एसिड टेस्ट कौन सा होगा? हाँ, मैं सारे टेस्ट याद करवा देता हूं, देखो दोबारा से लिखेंगे, सारे टेस्ट लिखो, सारे टेस्ट। जब हम आपके पास एक गुड बिल्डिंग स्टोन को चेक करते हैं तो आपके पास डिफरेंट टाइप के टेस्ट करते हैं। टेस्ट कौन सा होगा? एसिड टेस्ट किया जाएगा, ठीक है, एसिड टेस्ट किया जाएगा, हीट टेस्ट किया जाएगा, हीट टेस्ट किया जाएगा, ठीक है, या फिर हार्डनेस टेस्ट किया जाएगा, हार्डनेस टेस्ट, ठीक है, टेंसाइल स्ट्रेंथ टेस्ट किया जाएगा, टेंसाइल स्ट्रेंथ टेस्ट किया जाएगा, या फिर आपका क्रशिंग स्ट्रेंथ टेस्ट किया जाएगा, क्रशिंग, या फिर आपका इंपैक्ट टेस्ट किया जाएगा, इंपैक्ट टेस्ट। ये सारे टेस्ट हम करते हैं आपके स्टोन के अंदर। ये आपके मेंस में लिखने के लिए भी आ सकता है कि कौन कौन से स्टोन के टेस्ट किए जाते हैं, ठीक है। अब देखो क्या होगा, या फिर हम ये भी चेक करेंगे जो सॉल्युबल मैटर है वो है या नहीं है, वो सब चेक करते हैं, ठीक है। अब देखो यहां पे विच द फॉलोइंग इज, यदि आपके पास कैल्शियम कार्बोनेट पाया गया तो हम आपके पास क्या करते हैं, स्टोन के अंदर सबसे पहले हीट टेस्ट भी करते हैं। अभी जो हीट टेस्ट है वो कहां पे करते हैं, जल्दी बोलिए, ठीक है। अब देखो क्या है कि मान लो आपके पास आपके स्टोन के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड आपकी इंट्रैप्ड हो गई, क्या हो गई, कार्बन डाइऑक्साइड आपकी इंट्रैप्ड हो गई CO2 gas. उस CO2 gas को यदि मुझे बाहर निकालना है तो आपके, अ, स्टोन के अंदर उसको देखना पड़ेगा, क्योंकि देखो क्या होगा, ये जो CO2 gas है क्या यही आपके लाइम के साथ रिएक्शन करके CaCO3 बनाएगा, CaCO3 बनाता है। भाई कार्बन डाइऑक्साइड की रिएक्शन आपके CO में होती है और CaCO3 बन जाता है, लेकिन जो ये CO2 है ये हमें चेक करना पड़ता है by the help of heat test. तो हीट टेस्ट और एसिड टेस्ट साथ में किए जाते हैं। पहले हीट टेस्ट से CO2 gas पता, पता करते हैं कि जो CO2 है वो कितना है, और वो जो CO2 gas पता करेंगे वो आपके वेट में लॉस पर चलेगा कि आपके स्टोन में कितना वेट का लॉस हुआ, वो हम चेक करेंगे। दूसरा जो बॉल टेस्ट है, फिर आप क्या करेंगे, फिर हम इसके अंदर एसिड टेस्ट करेंगे और एसिड टेस्ट कैल्शियम कार्बोनेट को बताता है। यदि Exam में क्वेश्चन पूछे आपसे कि आपके स्टोन के अंदर CO2 gas का कौन पता करेगा, तो आप समझ जाना कि हम हीट टेस्ट करेंगे। कोई आपसे पूछे कैल्शियम कार्बोनेट के बारे में बताइए, तो कौन सा टेस्ट करेंगे, एसिड टेस्ट करेंगे। और ये जो बॉल टेस्ट है वो क्या करते हैं, वो आपकी कंक्रीट की वर्केबिलिटी को चेक करता है, वर्केबिलिटी को चेक करता है, ये आपको ध्यान देना। एक आजकल Exam में बहुत पूछा रहा है, वो है आपके पास ब्रेड टेस्ट। नाम तो सुना होगा आपने, ब्रेड टेस्ट। ये ब्रेड टेस्ट क्या होता है? अब क्या होता है, आपके स्टोन पे वैसे तो फ्रीजिंग एंड थॉइंग एक्शन होता नहीं है, लेकिन कल को आपके स्टोन के अंदर फ्रीजिंग एंड थॉइंग कंडीशंस होने लगे तो उसको रोकने के लिए क्या होता है, फ्रोस्ट एक्शन को चेक किया जाता है, और वो हम ब्रेड इंस्ट्रूमेंट होता है एक, उससे चेक करते हैं। तो क्या हमारे पास ये, we are checking this condition by the frost action. Frost action को हम यहां पे चेक करते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। गॉट it? सब बातें समझ में आ रही है मेरी?
ठीक है, तो आंसर क्या होगा यहां पे? क्वेश्चन पूछा आपसे the amount of calcium carbonate पूछा है, कैल्शियम कार्बोनेट इन लाइम, आपके लाइम के अंदर जो कैल्शियम कार्बोनेट बनेगा उसको हमें चेक करना है, तो हम आपके एसिड टेस्ट करेंगे जो आपके सोल्यूबल मैटर को डिस्क्राइब करेगा। तो क्या होगा मेरे पास, ये एसिड टेस्ट होगा। यदि पूछता सिर्फ CO2 calculate करना है तो फिर हम आपके हीट टेस्ट करते, लेकिन क्वेश्चन में पूछ लिया कैल्शियम कार्बोनेट के बारे में तो फिर आपको एसिड टेस्ट करना है। ठीक है, तो इन दोनों में अंतर है, इसका ध्यान रखेंगे और सारे मैंने आपको बता दिए हैं। नेक्स्ट करिए, क्वेश्चन नंबर 16 करेंगे। क्लियर है, गॉट it बेटा? मैंने पूरा समझा दिया आपको राहुल, अभी अभी आपने ज्वाइन करा है, जो क्लियरिटी है मैंने आपको दे दी है कि दोनों में अंतर क्या है, अब आप आके देख लो। नेक्स्ट करिए, limestone is a type of plutonic rock, igneous rock, sedimentary rock और मेटामॉर्फिक रॉक। ठीक है, देखो क्या होता है मेरे पास, जो सेडिमेंट्री रॉक है वही आपका लाइमस्टोन होता है, और क्या यही लाइमस्टोन बाद में कन्वर्ट हो जाता है मार्बल में, मार्बल में कन्वर्ट हो जाता है। तो क्या है, it is a sedimentary rock. ये कौन से हैं, सेडिमेंट से बनेंगे। तो सी इसका answer for this question. Next 17 करिए, चलो बढ़िया है, लाइक करते रहो क्लास को और बढ़ते रहो आगे। ठीक है, the approximate volume of stone required for the 100 metre cube of rubble stone masonry will be required. आपको पता है रबल स्टोन मैशनरी होती है, अभी मैं आपको सिर्फ स्टोन पढ़ा रहा हूं, जब मैं आपको मैशनरी पढ़ाऊंगा तो हम आप पढ़ेंगे कि रबल स्टोन मैशनरी क्या होती है, जहां पे ऐसी ऐसी शेप के हम क्या करते हैं, इनको जोड़ देते हैं आपके स्टोन को, और वहां से क्या बनाते हैं, एक वॉल को बनाते हैं। ये क्या होती है, इसको हम बोलते हैं क्या, इसको हम बोलते हैं rubble stone masonry. This is your rubble stone masonry. यहां पे भी अलग अलग टाइप की होती है, एक मेरे पास क्या है रफ होगी, और एक होती है मेरे पास अशलर, असलर रबल मैशनरी। वो क्या होती है, उसके अंदर ड्रेसिंग सबसे बेस्ट होती है असलर के अंदर। लेकिन यहां पे क्या होगा, यदि रबल मैशनरी की बात करिए तो एस शेप होगी कि सारे स्टोन को हमने जोड़ दिया, ऐसे क्या कर दिया है, जोड़ दिया है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, सारे स्टोन को जोड़ने का जो काम करता है वो हम ऐसे करते हैं। अब यहां पे देखो ध्यान से कि volume of stone required for the 100 metre cube, यदि मेरे पास 100 मीटर क्यूब की रबल मैशनरी बनाई है तो मेरे पास वॉल्यूम ऑफ स्टोन क्या होगा। ठीक है, आप यदि स्टोन को यूज कर रहे हैं तो डिफरेंट टाइप के स्टोन को यूज करेंगे, और जो सीमेंट, आ, सीमेंट या फिर लाइम को यूज कर रहे हैं उसका रेशो तो यूज करेंगे। ठीक है, किसके लिए, जो आपने मिक्सिंग करी होगी वो मिक्सिंग आपने किससे करी होगी, लाइम मोर्टार बनाया होगा या फिर सीमेंट मोर्टार बनाया होगा। तो वहां पे जो सीमेंट मोर्टार बनाया है उसका रेशो वन बाई रेशो फोर हो सकता है, वन रेशो सिक्स हो सकता है, वन रेशो थ्री हो सकता है। इन सबके बिहाफ पे हम ये बोलते हैं कि मेरे पास वॉल्यूम ऑफ स्टोन रिक्वायर्ड जो होता है आपके पास वो कितना होता है, वो आपका 1.25 टाइम्स होता है आपके पास किसका, मैशनरी का वॉल्यूम के।
मैशनरी के वॉल्यूम के 1.25 टाइम्स, मतलब स्टोन का वॉल्यूम आपके मैशनरी में यूज करने के बाद से ज्यादा पाया जाता है। यदि आपके पास 100 मीटर क्यूब की मैशनरी बनाई है आपने, तो आपका जो स्टोन का मेरे पास वॉल्यूम बनेगा वो 1.25 इंटू 100 बन जाएगा। ठीक है, तो कितना होगा मेरे पास ये, ये आपका 125 मीटर क्यूब हो गया। 125 मीटर क्यूब मेरे पास क्या हो गई, आपके पास वॉल्यूम ऑफ स्टोन को हम यूज करेंगे। ठीक है बेटा, यहां 1.54 नहीं होगा, ये 1.54 किसका होता है, ये 1.54 निकम्मो बच्चों, ये आपके किसका होता है, ये आपके सीमेंट में हम यूज करते हैं, सीमेंट के अंदर यूज करते हैं। जब हम आपके पास क्या निकालेंगे, ड्राई वॉल्यूम को यूज करेंगे, तो ड्राई वॉल्यूम हमेशा ज्यादा होता है आपके पास वेट वॉल्यूम से, पता ही है आपको, 1.54 जो हम यूज करते हैं। ठीक है, यहां पे क्या है, यहां पे आपका स्टोन है, स्टोन की बात कर रहे हैं। गॉट it? तो आंसर कितना हो जाएगा, सी एंड सी इसका answer for this question. Next करिए, क्वेश्चन नंबर 18 करेंगे। मजा आया नहीं आया ये बताओ मुझे। अच्छे लगे क्वेश्चन हैं, एग्जाम में आ चुके हैं सारे, ठीक से क्वेश्चन लेके आ रहा हूं मैं। प्रीवियस ईयर में वही करवा रहा हूं जो आपके 2018 के बाद आए हैं, वो नहीं कि पहले करवा रहा हूं, ठीक है, कि 2004 में कितना आया। 2018 से आपका टीसीएस पैटर्न करवा रहा है एसएससी, एसएससी में टीसीएस आया है 2018 से, और वो सब क्वेश्चन मैं आपको यहां पे करवाऊंगा रोजाना। चलिए बताएं आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। With the following pair is correctly match with respect to the type of stone based on the formation. ठीक है, इसमें से कौन से आपके करेक्टली मैच है? सैंडस्टोन मेरे पास इग्नियस रॉक है, गलत। ग्रेनाइट आपके पास आर्गिलेशियस रॉक है, आर्गिलेशियस, आर्गिलेशियस मतलब क्या होता है, जो क्ले से मिलकर बना होता है। लेकिन ग्रेनाइट तो आपके किससे बनके मिला होता है, लाइम से मिलकर बना होता है। ठीक है, तो ये भी क्या हो जाएगा, ये भी आपका गलत। Limestone is a sedimentary rock, ये बात सही है। बसाल्ट इज मेटामॉर्फिक रॉक, गलत, क्योंकि क्या होता है ये, ये आपके पास एक इग्नियस रॉक होता है, इग्नियस रॉक होता है। आप देखते ही मारोगे अब आप, तो आंसर क्या हो जाएगा यहां पे, सी हो जाएगा। हाँ सारे करवा, सारे करवाऊंगा। ठीक है, तो आंसर हो जाएगा यहां पे, आंसर हो जाएगा यहां पे सी एंड सी इसका answer for this question. Next करिए, क्वेश्चन नंबर 19 करिए, 19 सारे इंक्लूड करूंगा बेटा जो अब तक आए हुए हैं, अब तक जो 2018, 19, 20, 21 सारे करेंगे। चलिए, the defect that is caused by the falling of rain water on the hot surface of brick is known as. अब देखो क्या होता है, हम जब आपकी ब्रिक को तैयार करते हैं तो हम डिफरेंट टाइप के प्रोसेस से तैयार करेंगे। मान लो कि आपने बुल ट्रेंच से यूज किया या फिर हॉफमैन यूज करा, तो जो गरम गरम ब्रिक हम लाए हैं उस पर पानी पड़ गया, और जब पानी पड़ जाता है तो क्या बोलते हैं उसको, हम उसको बोल देते हैं chuffs. This is called the chuffs. तो इस पे पानी पड़ेगा। बात करते हैं ब्लोटिंग क्या होता है, क्या मतलब होता है ब्लोटिंग का, जल्दी बोलिए। What is the meaning of bloating, बोलो भाई।
जल्दी बोलो ब्लोटिंग मतलब क्या होता है? जब आपके ब्रिक के ऊपर मॉइस्चर कंटेंट बहुत ज्यादा है तो क्या होता है उसमें, उसमें आपके पास क्या होगा, स्पॉन्जी स्वेलन मास बन जाता है। आपकी जो ब्रिक है वो आपके पास क्या होता है, ऐसे उभर जाती है, ऐसे उभरना स्टार्ट कर देती है। उसको क्या बोलते हैं, उसको हम बोल देते हैं ब्लोटिंग करना। क्रैक्स तो आपके डिफरेंट टाइप के हो सकते हैं, ठीक है, कुछ माइनर क्रैक्स होते हैं, कुछ आपके मेजर क्रैक्स हो सकते हैं। लेकिन मैं बोलूं आपसे कि जो ये लैमिनेशन है ये क्या होता है, आप जब अपनी ब्रिक को तैयार कर रहे हैं या फिर आपके क्ले का फॉर्मेशन कर रहे हैं, पगमिल हम यूज करते हैं to preparation of the clay, उस टाइम पे आपकी क्ले के अंदर कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ एयर एंट्रैप्ड हो गया, और उस एयर एंट्रैप की वजह से क्या होता है, जब आपके ब्रिक के अंदर छोटे छोटे ऐसे क्रैक्स बन जाते हैं, वो क्या होते हैं, उसलिए होते हैं क्योंकि आपकी ब्रिक के अंदर कुछ एयर एंट्रैप्ड हो गई है, एयर अंदर घुस गई है और बाहर नहीं निकल पा रही है, तो क्या बोलेंगे उसको, उसको हम लैमिनेशन का नाम देते हैं। तो यहां पे एयर एंट्रैप्ड हो जाती है, एयर एंट्रैप्ड, आपकी जो एयर है वो आपकी एंट्रैप्ड हो जाती है, उसको क्या बोलते हैं, उसको हम लैमिनेशन का नाम बोलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट करिए क्वेश्चन नंबर 20 करेंगे। With the following brick is suitable for the high class brick masonry. High class brick masonry के लिए हम कौन सी ब्रिक को यूज करेंगे, ये आपसे पूछा जा रहा है। बोलिए, बोल दो ना जरा, जल्दी बोलो क्या आंसर इसका। With the following brick is suitable for the high class brick masonry. High class brick masonry के लिए हम यूज करते हैं, जैसे आपको पता है कि ना एक होती है मेरे पास क्या, first class brick, first class brick होती है क्या कुछ, कुछ होती है मेरे पास second class brick, second class, कुछ होते हैं थर्ड क्लास, ठीक है, कुछ होते हैं मेरे पास fourth class. First class brick में मेरे पास जो स्ट्रेंथ होती है वो 10.5 न्यूटन पर एम स्क्वायर, वाटर एब्जॉर्प्शन 20%। ये मेरे पास कितना होता है सेकंड क्लास में, 7 न्यूटन पर एम स्क्वायर, और क्या होगा वो 22% मेरे पास क्या होगा वाटर एब्जॉर्प्शन। ये कितना हो जाएगा 3.5 न्यूटन पर, या 5, थर्ड क्लास में 5 होता है, 5 न्यूटन पर एम स्क्वायर, और ये आपका हो गया कितना 20, दिस इज 23% या 24%। बात करते हैं फोर्थ क्लास ब्रिक 3.5 न्यूटन पर एम स्क्वायर, और ये वाटर एब्जॉर्प्शन आपका 25% से ज्यादा पाया जाता है, ये बात आपको ध्यान रखना है। तो ये जो मेरे पास यहां पे फोर्थ क्लास ब्रिक है, इसको ही हम झामा ब्रिक भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, झामा ब्रिक भी बोलते हैं इसको, ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखना है। जो आपकी मॉडुलर ब्रिक होगी वही आपकी यूज की जाती है किसके लिए, हाई क्लास के लिए या हाई स्ट्रेंथ के लिए हम इसको यूज करते हैं, ठीक है। तो आंसर क्या होता है, आंसर यहां पे जो होगा वो सी होगा, एंड सी इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। फिर ये जो बुल नोज ब्रिक है, बुल नोज कैसी होती है, एक ब्रिक का जो साइज है वो ऐसा होता है, ऐसा होता है क्या साइज ब्रिक का? ये इसको क्या बोलते हैं, इस वाले पार्ट को हम हेडर बोलते हैं, इस वाले पार्ट को हम स्ट्रेचर बोलते हैं। बुलनोज कैसा होता है? बुलनोज ऐसा होता है, ठीक है। जब आपके पास क्या होती है, ऐसी शेप बनी होती है, इसको क्या बोलते हैं, उसको हम बुलनोज बोलते हैं। बुलनोज ब्रिक कहां पे यूज की जाती है, कहां पे यूज करते हैं बुलनोज ब्रिक, बोलिए कहां पे करेंगे, जल्दी बोलिए। जब भी आपकी ब्रिक के अंदर एक शेप पे राउंडेड शेप होती है, वहां पे क्या होता है, वहां पे आपके पास बुलनो, बुलनोज ब्रिक को हम यूज करते हैं। बेटा जो लोग इसका आंसर दे रहे हैं आर्च में यूज करते हैं, आर्च में यूज नहीं करते हैं। बुलनोज ब्रिक को कभी भी हम आर्च में यूज नहीं करेंगे, क्योंकि आर्च की जो शेप होती है वो ऐसी होती है और वहां पे हम ऐसी शेप की ब्रिक को यूज करते हैं, ऐसी शेप को, इसको हम वॉइसेसर बोलते हैं, वॉइसेसर। तो यहां पे इसको तो यूज कर ही नहीं पाएंगे क्योंकि ये ऐसी शेप नहीं बना पाएगा, ठीक है। तो ये आर्च में यूज नहीं करते हैं। तो क्या करते हैं, ये आपके पास अपर सरफेस में या वॉल में यूज कर लेते हैं बुल, मेरे पास किसको, बुल ट्रेंच वाले को, ठीक है। तो पियर में भी यूज कर सकते हैं इसको हम, पियर में यूज कर सकते हैं, ठीक है, पिलर में यूज कर सकते हैं, या फिर सरफेस वॉल पे यूज कर सकते हैं, सरफेस वॉल पे यूज कर सकते हैं, but it is not use in arches. मैं देता हूं इसको not use in arches, not use in arches, arches में इसको यूज नहीं कर सकते हैं, ठीक है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। जो आपके पास झामा ब्रिक होती है, जंप ब्रिक इसको हम बोलते हैं, ये क्या होती है, ये आपकी ओवर बर्न्ट ब्रिक होती है, ओवर बर्न्ट ब्रिक होती है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। चलिए नेक्स्ट पे नहीं करवाऊंगा, प्रीवियस से भी करवाऊंगा, अभी ये कर लीजिए, हम ये अभी प्री के लिए काम कर रहे हैं, मेंस के लिए जल्दी काम करेंगे। With the following is the correct reason for the soaking of the brick in the water before it use. जब भी हम आपकी ब्रिक को यूज करते हैं तो हम क्या करते हैं, उस ब्रिक को पहले पानी के अंदर रखते हैं कुछ टाइम के लिए, ठीक है। सर अंडर, अ, अनबर्न्ट ब्रिक को क्या बोलते हैं? जो फोर्थ क्लास की ब्रिक होती है वही आपकी अनबर्न्ट ब्रिक होती है, ठीक है। झामा ब्रिक जो होंगी वो आपकी ओवरबर्न्ट होती है। चलिए बताइए आंसर क्या है इसका। देखो क्या होता है, जब भी हम आपकी ब्रिक को लेके आते हैं तो उसके अंदर बहुत सारे सोल्यूबल, अ, सॉल्ट हो सकते हैं, या फिर हम ये बोल सकते हैं कि आपकी ब्रिक के अंदर इफ्लोरोसेंस भी हो सकता है। क्या क्या होता है इफ्लोरोसेंस? इफ्लोरोसेंस क्या होता है? फ्लोरोसेंस जो सॉल्यूबल मैटर्स हैं वो आपके सरफेस पे आ जाते हैं जब आप मॉइस्चर कंटेंट की बात करते हैं, तो वो आपका इफ्लोरोसेंस होता है। तो पहली बात तो ये हम ये चाहते हैं कि वो अब सब बाहर दिख जाए, जो, जो भी होने वाला है पहले वो हमें व्हाइट व्हाइट जो पैचेस दिखाई देते हैं आपकी ब्रिक के ऊपर वो हमको पहले पता चल जाए। दूसरा, जितना मैक्सिमम पानी एब्जॉर्ब कर सकता है आपका, अ, ब्रिक, वो एक बार ही कर ले, बार बार वो ना करे, ठीक है। मान लो जल कल को क्या करूंगा, कल को मैं यहां पे आपकी ब्रिक को यूज करूंगा तो उसके अंदर सीमेंट मोर्टार बिछाऊंगा, उसका मॉइस्चर कंटेंट ही एब्जॉर्ब कर, कर जा रहा है आपका ब्रिक। तो हम चाहते हैं, हम बोलते हैं ना मैक्सिमम एब्जॉर्प्शन आपका 20% ज्यादा नहीं होना चाहिए, it is a first class brick. तो इसी की बात करते हैं कि जिससे क्या हो, एक्स्ट्रा एब्जॉर्प्शन आपके पानी का ना हो जहां मोर्टार को यूज करेंगे ब्रिक के अंदर, ठीक है। तो ए इसका answer for this question. Question number 22 करेंगे, 22 क्वेश्चन नंबर 22 करेंगे। In the composition of good brick the total content of silt and clay may be weight should not be less than. जो मेरे पास सिल्ट और क्ले का मेरे पास यहां पे, आ, प्रपोर्शन रहेगा आपकी ब्रिक के अंदर, वो कितना होता है वो आपसे पूछ रहा है। बोले कितना होता है? सबसे ज्यादा जो ब्रिक में अंदर पाया जाता है वो क्या पाया जाता है? आपने पढ़ा होगा सलीम, पढ़ा है सलीम के बारे में? अनारकली डिस्को चली नहीं, सलीम की गली की हम बात कर रहे हैं। तो ये जो सलीम की हम बात करते हैं क्या होता है? सबसे ज्यादा आपके पास सिलिका पाया जाता है, फिर एलुमिना पाया जाता है, फिर यहां पे लाइम की बात करेंगे, आयरन ऑक्साइड की बात करेंगे, आयरन ऑक्साइड, फिर हम मैग्नीशियम ऑक्साइड की बात करेंगे, और छोटे मोटे और पाए जाते हैं, जैसे क्या हो गया मेरे पास, ठीक है, जैसे मेरे पास क्या हो गया, एल्कलीज हो गया, वो भी पाए जाते हैं थोड़े मोड़े, ठीक है। ये क्या हमारे पास, ये आपका 50 से 60% पाया जाता है, ये आपका 20 से 30% पाया जाएगा। जब भी हम आपके पास लाइम बात करेंगे it is not greater than 5%, 5% ज्यादा ही नहीं होना चाहिए। यदि आपके पास क्या हुआ, यदि आपके पास क्या होगा, यदि आपके पास लाइम होगा तो लाइम मेरे पास क्या होगा, ज्यादा रखा आपने 5% से, तो ये आपके पैचेस बना सकता है या फिर लंप क्रिएट कर सकता है आपकी ब्रिक के अंदर, ठीक है। और आयरन ऑक्साइड को क्या करता है, आयरन ऑक्साइड को हम 5 से 6% रखेंगे, ये आपका 2 से 3% और alkalis is less than 1% पाया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। यदि आपके ब्रिक के अंदर सिलिका पाया जाता है तो वो क्या प्रोड्यूस करेगा? सिलिका क्या होता है? सिलिका आपकी ब्रिक के अंदर हमेशा स्ट्रेंथ देगा, एक तो स्ट्रेंथ देता है और दूसरा कोहेजन रखता है। कोहेजन मतलब सारे पार्टिकल्स को बांध के रखता है। यदि आपने मैक्सिमम क्वांटिटी ऑफ सिलिका को यूज कर लिया या फिर हाई क्वालिटी ऑफ सिलिका को यूज कर लिया तो वहां पे क्या हो गया, यदि इसकी क्वांटिटी बढ़ा दी तो कोहेजन छूट जाएगा, तो लॉस ऑफ कोहेजन हो जाएगा, लॉस ऑफ कोहेजन। जो आपके पास एलुमिना है ये आपकी प्लास्टिसिटी को प्रोड्यूस करता है, it is impart the plasticity, impart प्लास्टिसिटी, प्लास्टिसिटी को इंपार्ट करता है ये, ठीक है, ये बात भी आप ध्यान रखेंगे, it is impart the plasticity. Okay, lime मेरे पास क्या है, लाइम का मेन काम क्या होता है, what is the purpose of lime? Brick के अंदर जो लाइम होगा वो क्या बनाएगा आपके पास? तो क्या है, यदि मेरे पास लाइम आप पाया गया तो ये एज अ फ्लक्स की तरह काम करता है, ठीक है। आयरन ऑक्साइड तो कलर देता है आपकी ब्रिक के अंदर, लेकिन जो लाइम है is is use as a flux. Flux समझते क्या होता है, फ्लक्स क्या होता है? आप घर में यूज करते हैं लक्स, लक्स साबुन यूज करते हैं, उसका काम क्या होता है? लक्स का काम ये होता है कि बहुत जल्दी झाग आ जाएँगे उस पर, मतलब क्या है, पानी से तुरंत रिएक्शन करेगा और पूरी बॉडी पे लगा लो उसको एकदम से। तो मतलब क्या होता है, it is use as a flux. क्योंकि क्या हुआ, ये सारे के सारे जो ग्रेडियंट आपने यूज करे हैं इन सबको बाँध के रखता है, इन सबके साथ रिएक्शन कर जाता है निकम्मा। तो क्या हुआ, it is called the flux and it is called the lime. ये क्या होगा, ये आपका लाइम है, ठीक है। आयरन ऑक्साइड आपकी ब्रिक के अंदर कलर देता है, मैग्नीशियम ऑक्साइड उस कलर को इंपार्ट करता है। ये बोला है कि मैं कलर दूँगा और इस कलर को जो दिखाएगा वो क्या दिखाएगा, मैग्नीशियम ऑक्साइड दिखाएगा। It is impart the colour, impart करता है कलर को, ठीक है। यह तो आपको ध्यान रखना है। तो आंसर क्या है यहाँ पे, 50% हो जाएगा एंड सी इसका answer for this question. Next करिए, मजा आया, सारी चीज क्लियर हो गई कैसे कैसे हम काम करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। बोला है आपसे refractory brick are generally use in, uh, to resist. जो रिफ्रैक्टरी ब्रिक होती है वो जनरली हम यूज करते हैं to resist the chemical action, dampness, high temperature and the weathering action. जो रिफ्रैक्टरी ब्रिक होती है वो क्या होती है, तो पहले पूरी रिफ्रैक्टरी ब्रिक की जो पूरी, आ, जन्म कुंडली है वो पढ़ते हैं पहले। रिफ्रैक्टरी ब्रिक वो ब्रिक होती हैं जो हाई टेम्परेचर को झेल सकती हैं। जैसे इसका जो टेम्परेचर रेंज होती है वो 1700 डिग्री सेल्सियस होता है। नॉर्मली जो ब्रिक बनती है वो आपके 900 से 1200 डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर बनती है। 900 से 1200 डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर पे आपकी नॉर्मल ब्रिक बनती है। लेकिन जो ये वाली ब्रिक है ना, ये 1700 डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर को झेल सकती है। पहली बात तो ये ध्यान रखेंगे। दूसरा, वाटर एब्जॉर्प्शन काफी कम होता है इसका। वाटर एब्जॉर्प्शन कितना होता है, 4 से 10% के करीब होगा, ठीक है। इससे ज्यादा वाटर एब्जॉर्प्शन इसका होता नहीं है ब्रिक का। वैसे हम बोलते हैं फर्स्ट क्लास ब्रिक में कितना होता है, 20% होता है, लेकिन यहां पे ध्यान रखेंगे इतना होता है। दूसरा, यहां पे जो मिनिमम कंप्रेसिव स्ट्रेंथ होगी, मिनिमम, मिनिमम कंप्रेसिव स्ट्रेंथ होगी वो क्या होती है, वो आपकी 32.5 एमपीए होती है। 32.5 एमपीए की मेरे पास क्या होती है, कंप्रेसिव स्ट्रेंथ पाई जाती है। और कहां पे यूज करते हैं इसको, इसको हम फर्नेस की लाइनिंग में यूज करते हैं। It is use in furnace lining में इसको यूज करते हैं।
ठीक है, फर्नेस की लाइनिंग में यूज करते हैं, जहां पे आपके पास क्या होगा, हाई टेम्परेचर को ये झेल सकता है। तो refractory brick are generally use to resist chemical action, dampness, high temperature, weathering action. तो ये आपके हाई टेम्परेचर को झेल सकता है। एंड सी इसका answer for this question. Next करिए, क्वेश्चन नंबर 24 करेंगे, जल्दी जल्दी क्विकली करेंगे थोड़ा सा। Back from Saurabh sir class. अच्छा चलिए, what is that percentage of content of silica in the good quality of brick? Good quality brick के अंदर सिलिका कितना होता है आपको पता है, सबसे ज्यादा पाया जाता है। मेरी नाक मत कटवाना आप, सबको जवाब देना इस क्वेश्चन का, अभी भी मैंने पढ़ाया आपको चेक करने के लिए। भाई गाजीपुर गलत आंसर दे रहे हो यार तुम, चुल्लू भर पानी में मैं डूब मरता हूं फिर। ठीक है, अभी भी तो पढ़ाया मैंने आपको, 50 से 60% होता है यार, अभी बताया, फिर भी गलती कर रहे हो। डी इसका answer for this question. Next करिए 25। पगमिल किस लिए यूज करते हैं हम? एक बार दोबारा बताइए, दोबारा नहीं बताएंगे हम। चलिए नेक्स्ट करिए, क्या आंसर होगा इस क्वेश्चन का? चलिए, in which the following process pug mill is used. इनमें से कौन सा पगमिल जो हम यूज करते हैं वो किस लिए करते हैं? Pug mill is used to preparation of the clay. आपके पास जो क्ले को हम यूज करेंगे आपकी ब्रिक के अंदर, उसके लिए पहले हम क्ले को बनाएंगे। तो पहले हम जो प्रिपरेशन करते हैं आपकी क्ले की, प्रिपरेशन ऑफ क्ले जो हम करते हैं वो आपके पगमिल में करते हैं। पगमिल में क्या होता है, हम एक प्रोसेस को यूज करते हैं, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं टैंपरिंग प्रोसेस। क्या बोलते हैं? टैंपरिंग प्रोसेस बोलते हैं। उसकी हेल्प से ही हम ये सब काम करेंगे, टैंपरिंग प्रोसेस की हेल्प से ही हम ये सारे काम करते हैं। ठीक है, तो आंसर क्या होगा इसका? पगमिल क्या होता है? पगमिल मेरे पास क्या होगा, एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट रहेगा, एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट रहेगा, उसमें हम क्या करते हैं, पहले जो ब्रिक को लेके आते हैं अनसॉइलिंग करते हैं, ठीक है, वेदरिंग करते हैं, और वेदरिंग करने के बाद जो हम प्रिपरेशन करते हैं क्ले की कि किसी एक गुड ब्रिक के लिए हमें क्या क्या कॉन्स्टेंट चाहिए, कितना सिलिका चाहिए, कितना सब चाहिए, वो सब प्रिपरेशन हम किस अंदर करते हैं, पग मिल के अंदर करते हैं, और वहीं से आपकी प्रिपरेशन क्ले की की जाती है। तो it is like a instrument. ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखना है। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? आंसर हो जाएगा यहाँ पे burning of brick, drying of brick, moulding of clay, preparation of clay करते हैं। एंड डी इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। नहीं, पगमिल के टाइप नहीं होते हैं, लेकिन मोल्डिंग के टाइप होते हैं। कुछ आपकी हैंड मोल्डिंग होती है, कुछ आपकी मशीन मोल्डिंग होती है। यहां पे हम डिफरेंट टाइप की मोल्डिंग के बारे में बात करते हैं। ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट 26 करिए, क्वेश्चन नंबर 26 करेंगे। With the following is the main reason to provide the frog in the brick. आपके पास ये ब्रिक है, ये ब्रिक है ना, ये ब्रिक का मेरे पास क्या है, 19 एमएम की ब्रिक है, this is 9 mm, 9 mm, ये क्या है मेरे पास 19 एमएम। तो हम क्या बोलते हैं 19 इंटू नाइन इंटू नाइन, ये क्या होता है मेरे पास, ये आपकी ब्रिक का स्टैंडर्ड साइज है, ठीक है, या इसको बोलते हैं मॉडुलर साइज है मेरी ब्रिक का, स्टैंडर्ड साइज या फिर मॉडुलर साइज ऑफ ब्रिक हम इसको बोलते हैं, मॉडुलर साइज हम इसको बोलते हैं। इसके ऊपर वाले पार्ट में एक चीज छोड़ी जाती है, इसको हम बोलते हैं फ्रॉग। क्या बोलते हैं, फ्रॉग। फ्रॉग हम इसे छोड़ते हैं कि कल को, कल को हमारे सचिन जी नहीं, कल को हमारे अभी मीना, कल को हमारी अभय मीना होंगे और उनकी मीना भी आएगी। अभी तो ये मीना है, अभय मीना, और इनकी कोई धर्मपत्नी होगी, मैं बोलता हूं एम मीना। देखो मैंने भविष्यवाणी कर दिया कि तुम्हें एम मीना मिलेगी, और इन एम मीना की याद में ये ब्रिक पे उनका नाम लिखवाएँगे, इसलिए हम यहां पे फ्रॉक छोड़ते हैं, ठीक है, आई बात समझ में आपको? तो इसलिए मीना की याद में हम यहां पे क्या करेंगे, ब्रिक के ऊपर नाम लिखवाएँगे, सीता की ब्रिक, मीना की ब्रिक, ऐसे लिखवाएँगे क्या, इसलिए हम यहां पे छोड़ देते हैं। नहीं बेटा, इसलिए नहीं छोड़ते हैं हम, तो क्या होता है, इसके ऊपर हम दूसरी ब्रिक को यूज करेंगे तो दोनों ब्रिक क्या होंगी, शियर की की तरह यूज किया जाता है। It is like a shear joint. तो शियर के लिए इन दोनों ब्रिक को ज्वाइंट करने के लिए हम यहां पे फ्रॉक को यूज करते हैं। इस जो फ्रिक फ्रॉक का जो साइज होगा वो कितना होता है, ten into four into one या फिर टू, ये दो सेंटीमीटर में हम इस ब्रिक को यूज करते हैं, ठीक है। ये आपका फ्रॉक का साइज है जो शियर की जॉइंट की तरह यूज किया जाएगा, शियर जॉइंट की तरह यूज किया जाता है। तो मेरे पास लिखा हुआ है कि मोर्टार को ब्रिक को जोड़ने के लिए जो जॉइंट यूज किया जाता है उसी को हम फ्रॉक बोलते हैं, ठीक है। तो आंसर क्या इस बार को, form a key joint between the brick and mortar, and B इसका answer for this question. Next करिए, क्वेश्चन नंबर 27 करेंगे। Question number 27, for with the following is an ideal warehouse is provided. कहां पे आपका आइडियल वेयर हाउस को प्रोवाइड किया जाता है? क्या होता है वेयर हाउस? क्या होता है वेयर हाउस? जहां पे आपके पास क्या होता है, आपकी ब्रिक को रखा जाएगा, आपके सीमेंट के जो कट्टे आप बैग लेके आएँगे उनको रखा जाएगा। वो वहां पे कहां पे यूज करेंगे, जहां पे वाटर प्रूफिंग हो, जहां पे water proofing, uh, water proof roof हो, ठीक है। Few windows which is remain generally close, कुछ विंडो हो लेकिन वो क्लोज हो, ऑल सब चीजों पे हम आपके वेयर हाउस को रखा जाता है। What is the dimension of warehouse हम पढ़ेंगे सीमेंट के अंदर, लेकिन ध्यान रखना है वेयर हाउस का मतलब यही होता है जहां पे मेरे पास ये Building materials को रखा जाएगा, बेसिकली आपके सीमेंट को, बेसिकली आपकी ब्रिक्स को, ठीक है, इन सब की जगह हम इसको यूज करेंगे। नेक्स्ट करिए, Calculate the number of brick required for the 5 metre cube of brick wall. यदि आप 5 मीटर क्यूब ब्रिक वॉल को यूज कर रहे हैं तो वहां पे आप कितने नंबर ऑफ ब्रिक को यूज करते थे? ठीक है, आपको पता है 5 मीटर क्यूब और एक ब्रिक का साइज में क्या मानूं, जीरो पॉइंट, हमें समझ सकते हैं क्या भाई, 0.2 इंटू 0.1 इंटू 0.1। यहां से हम आपके पास नंबर ऑफ ब्रिक को कैलकुलेट कर सकते हैं क्या? ये आपके एक ब्रिक का वॉल्यूम और ये आपके 5 मीटर क्यूब का वॉल्यूम, यहां से हम इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक है, तो कितनी ब्रिक आ रही है यहां से? 2500 ब्रिक आ रही है, 2500 ब्रिक। जब मैं बचपन में छोटा था ना तो मुझसे भी बोलता था कि हमारे पड़ोस में एक इंजीनियर रहते हैं, वो ये बता देते हैं कि इस, इस कमरे में कितनी ईंट लगेगी। तो मैं सोचता हूँ यार क्या इंटेलिजेंट इंजीनियर है यार, ब्रिक पता लग, लग जाता है। अब समझ में आ रहा है कि कुछ नहीं यार, ये तो ये सिर्फ ये करता होगा वो कि जो डायमेंशन लिखी हुई है उस डायमेंशन से नंबर ऑफ ब्रिक कैलकुलेट कर देता होगा। ठीक है, What is the thickness of one and half brick wall made up of standard modular brick? जो आप स्टैंडर्ड मॉडुलर ब्रिक को यूज कर रहे हैं उसका मेरे पास यदि वन हाफ थिकनेस की मेरे पास वॉल है तो वहां पे मेरे पास थिकनेस कितनी होगी? तो आपको पता है एक ब्रिक का साइज, ठीक है, वो क्या होगा मेरे पास, एक ब्रिक का साइज मेरे पास ये है। ठीक है, ये क्या है मेरे पास, ये आपका 19 mm का साइज है, 19 सेंटीमीटर, ये आपका 9 सेंटीमीटर, इट इज 9 सेंटीमीटर, ये आपका 19 सेंटीमीटर और ये भी आपका 9 सेंटीमीटर। तो यदि आपको थिकनेस बढ़ानी है तो मेरे पास क्या यूज करना पड़ेगा? कितने बजे तक क्लास चलेगा बेटा? एक घंटे क्लास से ज्यादा रो मत, ये रोना पहले स्टार्ट कर देते हैं। तो जो थिकनेस की मैं बात करूंगा तो एक तो पूरी ब्रिक यूज करनी पड़ेगी आपको और दूसरी आधी यूज करनी पड़ेगी। तो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर होगा क्या होगा, 30 सेंटीमीटर की जो मेरे पास थिकनेस होगी वो आपके पास क्या होगी, आपकी वन एंड हाफ ब्रिक की जो थिकनेस होगी वो इतनी रहेगी। मैं पूरी ब्रिक एक यूज करी और एक आधी यूज करी तो पूरी एक थिकनेस 20 सेंटीमीटर की और एक उसकी हाफ यूज कर ली। तो आंसर क्या होगा? आंसर जाएगा यहां पे बी एंड बी इसका answer for this question. Next करिए, with the following is the most important characteristic of alumina in the brick earth. Brick earth के अंदर इनमें से कौन सी कैरेक्टरिस्टिक ऑफ एलुमिना को हम यूज करते हैं? हाँ, आज से स्टार्ट हुआ है क्लास, आज से ही स्टार्ट हुआ है, निंजा सीरीज जो स्टार्ट हुई है आज से ही हुई है और चलती रहेगी। चलिए बताइए आंसर क्या है इसका। हाँ, ट्वेंटी प्लस टेन तो थर्टी होगा ना, थर्टी लगाया मैंने आंसर।
थर्टी तो लगाया बेटा, बताइए। आपकी ब्रिक के अंदर जो एलुमिना को हम यूज करते हैं वो क्या काम करता है? It is impart and the maintain the plasticity. जो आप अपनी ब्रिक के का मोल्ड बना पाते हैं वो एलुमिना की वजह से बना पाते हैं। यदि आपका एलुमिना नहीं होता तो क्या आप मोल्ड बना पाते? नहीं बना पाते। तो आंसर क्या होगा? ए। कितना होता है एलुमिना? बीस से तीस परसेंट। बीस से तीस परसेंट आपका एलुमिना पाया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए, तो आज मैं आपको एक होमवर्क देके जा रहा हूं, ठीक है। बहुत ही सिंपल सवाल है होमवर्क का। बताओ, होमवर्क का सवाल है, इसका सबको जवाब देना है, सबको जवाब देना है। और कल फिर हम इसको स्टार्टिंग में आपको यहीं मिलेंगे, ठीक है। आज से आपकी जो सीरीज है वो स्टार्ट हुई है। आज मैंने आपको स्टोन और ब्रिक कराया है, कल से मैं आपका और कराऊंगा। सर ये इंग्रेडिएंट आपके इंग्रेडिएंट आपके सोइल के अंदर होंगे, ठीक है। सोइल जो होता है सबसे मिलकर बना होता है, आर्गिलेस कंपाउंड भी होंगे, सिलिका भी होगा, लाइम भी होगा। जो नहीं होगा उसको हम ऐड करेंगे आपके पगमिल के अंदर, ठीक है। सब कमेंट में देना रहा आंसर, ठीक है। चलो आज की क्लास के लिए हम खत्म करते हैं यहीं पे, और कल मैं आपको फिर मिलूंगा इसी टाइम पे। टाइम आपका सिक्स पी एम ही रहेगा, ठीक है। और इसकी जो, इसकी जो आपके पास, आ, आ, इसकी जो PDF है वो आपको कहां मिलेगी? अवनीश शर्मा के नाम से आपका टेलीग्राम चैनल है, अवनीश शर्मा के नाम से आपका एक क्या है, टेलीग्राम चैनल है, टेलीग्राम चैनल है, उसको आप ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे आपको इसकी PDF मिल जाएगी, ठीक है। जो पूरी PDF है वो आपको यहां पे मिल जाएगी। Got it? तो कल हम आपको फिर मिलेंगे। अवनीश शर्मा सिविल नहीं, अवनीश शर्मा है सिर्फ, टेलीग्राम चैनल का नाम अवनीश शर्मा है, मेरा ही नाम है, और वहां पे आप उसको ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे आपको PDF मिल जाएगी। हाँ, सा, सारे मैं इंक्लूड करूंगा, ठीक है। मेनली मैं आपको पहले, अ, एसएससी के क्वेश्चन कराऊंगा, फिर जैसे जैसे आपकी सीरीज बढ़ती जाएगी आगे आगे, फिर मैं सारे क्वेश्चन कराऊंगा। तो देखो क्या है कि आप मुझ पर थोड़ा भरोसा रखिए। अब क्या है, स्टार्टिंग में जज होना स्टार्ट हो गया वो कि भाई ईएससी क्वेश्चन भी कराओ, गेट क्वेश्चन भी कराओ। भाई करवाऊंगा मैं, आराम से आराम से करवाऊंगा। पहले अपना बेस तो तैयार कर लो आप, आपको अपना बेस तैयार करा नहीं है, बस करवाए जा रहे हैं, ऐसा थोड़ी होना है। तो हमें सब चीज करनी है, पर धीरे धीरे से करनी है। पहले इन पे काम करो, फिर सब पे काम करेंगे। अभी टाइम है, लेकिन सीरीज कंटिन्यू रहेगी एग्जाम तक। मिलते हैं फिर आपकी नेक्स्ट क्लास के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।